नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक नए तरीके की अलग सी recipe शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही यूनिक लेकिन बहुत टेस्टी ये recipe बनके तैयार होगी। आप देख सकते हैं कि यहाँ मैंने lauki k chilko को ले लिया है। इसे मैंने पहले ही अच्छे से धोकर छील लिया है। इसे फेंकना नहीं है, जिसे कि हम इन जनरल फेंक देते हैं। पतला पतला काट कर रख लें। कढ़ाई गैस पर चढ़ा दें और एक कप पानी डाल दें। इसी कढ़ाई में मैंने सब्जी बनाया था, इसीलिए ये थोड़ी सी गंदी दिख रही है। पानी जब अच्छे से उबलने लगे तब जो छिलकों को हमने काट कर रखा था इसे डाल देंगे और हाई फ्लेम में इसे उबाल लेंगे। पार बॉयल करना है, इसे ज़्यादा देर उबालना नहीं है। आज हम lauki k chilko का भुजिया तैयार करेंगे। इसे एक बार चला लें, फ्लेम को अभी मीडियम रखना है। आप देख सकते हैं पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। अब फ्लेम को हाई कर दें। अब पानी सूख जाने तक इसे अब हम हाई फ्लेम में ही रखेंगे। आप देख सकते हैं पानी बिल्कुल सूख चुका है और जो छिलके हमने उबलने के लिए रखा था ये भी अच्छे से पक गया है। तो अब हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे। कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा पानी रहेगा इसे फेंक दें। कढ़ाई को फिर से गैस पर चढ़ा दें और इसमें दो चम्मच सरसों तेल डाल दें। इस भुजिया में मसाला कोई यूज़ नहीं होगा, तेल भी बहुत कम लग रहा है। अब एक चम्मच इसमें काला जीरा या कलौंजी डाल दें और एक सूखी लाल मिर्च। अब हम इसमें जो छिलके हमने उबाल कर रखा था ये डाल देंगे। छिलकों को डाल देने के बाद इसे एक बार चला लें और फ्राई होने के लिए रख दें। बीच-बीच में इसे चलाते रहें, बार-बार इसे ना चलाएं। आप देख सकते हैं कि छिलके फ्राई होना शुरू हो चुके हैं। तो अब हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा हाफ टी स्पून हल्दी डाल देंगे और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर देके इसे एक बार अच्छे से और चलाएं और इन्हें तब तक फ्राई करें जब तक कि हल्दी का कच्चापन ना चला जाए और ये बिल्कुल अच्छे से कुड़कुड़ी सी ना हो जाए। आप देख सकते हैं ये छिलके अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक मैंने बिल्कुल थोड़ा सा डाला है। नमक देने के बाद ऊपर से इसमें पोस्ता दाना डाल दें। पोस्ता दे देने के बाद एक बार इसे चलाएं और फ्लेम ऑफ कर दें। इसे सर्व कर दें। ये recipe तैयार है। Lauki k chilke का भुजिया रेडी है। आपको ये recipe कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी recipes पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। साइड में जो सब्सक्राइब लिखा हुआ रेड बटन दिख रहा है वो अगर रेड है तो उसे क्लिक करके वाइट कर दें। अगर वाइट ही है तो thank you मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। Thanks for watching.